एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है आपके अपने चैनल में। तो आज हम लोग यहाँ पर बात करने वाले हैं आयरलैंड वुमेन और ऑस्ट्रेलिया वुमेन के बीच जो टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप का छठवां मैच खेला जाने वाला है, उस मैच के बारे में जो कि खेला जाने वाला है दोपहर को बजकर तीस मिनट पर Stellenbosch university one Stellenbosch South Africa में। तो इस मैच की मैं आपको पूरी पूरी जानकारी देने वाला हूँ, इन डेप्थ एनालिसिस करके दूंगा, जिससे आपको आपके ड्रीम इलेवन की टीम बनाने में बहुत ही ज़्यादा हेल्प होने वाला है। ध्यान रखिएगा आपको टॉप बैटर्स फोर और बॉलर लास्ट में डेमो टीम मिलने वाली है, तो मेक श्योर के वीडियो को आप अंत तक देखें। अगर मैच की बात की है तो पिच की बात की है तो ध्यान रखना स्टेलनबॉश यूनिवर्सिटी वन का पिच बहुत ही अच्छा बैटिंग पिच होने वाला है, जहां पर टीम बैटिंग फर्स्ट करने वाली टीम को एडवांटेज रहने वाला है और इस तरह से यहाँ पर जनरली ज़्यादा को आते हैं फास्ट बॉलर्स के मुकाबले, तो इस बात का ध्यान रखना। और फर्स्ट स्कोर की बात किया तो एक सौ साठ से एक सौ सत्तर बन सकता है। और ऑस्ट्रेलिया वुमेन और आयरलैंड वुमेन के बीच हेड टू हेड रिकॉर्ड की बात की है टी ट्वेंटी क्रिकेट में टोटल आठ मैच खेले गए हैं, जिसमें ऑस्ट्रेलिया वुमेन ने आठ के आठों मैचों में जीत दर्ज की है। और वेन्यू रिकॉर्ड की बात की है टोटल इस ग्राउंड पर तीन टी ट्वेंटी के मैचेज अभी तक खेले गए हैं। बैटिंग फर्स्ट करने वाली टीम ने दो मैच में जीत दर्ज की है, बैटिंग सेकंड करने वाली टीम को एक मैच में जीत मिली है। अब हम लोग बात करेंगे ऑस्ट्रेलिया वुमेन की, इनकी बात की है लास्ट के पाँच मैचों में से चार टी ट्वेंटी मैच में जीत मिली है और एक में हार मिली है। यहाँ से ओपन करने वाली मोस्ट प्रॉब्ली बेथ मूनी, उनके साथ ओपन करने वाली है मैग लैनिंग। बेथ मूनी की बात की है टी ट्वेंटी में इनका सत्तर मैच में इक्कीस सौ चौवालीस रन उनतालीस स्कोर से। हेड टू हेड मैच की बात की है तो आयरलैंड वुमेन के खिलाफ चार मैच खेल चुकी हैं, अड़सठ रन स्कोर किया चौंतीस स्कोर से। रिसेंट फॉर्म की बात की है तो सत्तावन not out एक सौ तैंतीस did not bat छियालीस और अट्ठाईस, कुछ अच्छे फॉर्म में चल रही है, इंपॉर्टेंट भी रहने वाली है हेड टू हेड कॉन्टेस्ट में, खासकर ड्रीम इलेवन में, तो इस बात का ध्यान रखना। मेग लैनिंग आएंगे टी ट्वेंटी में इनका एक सौ छब्बीस मैच में बाईस सौ छप्पन रन है छत्तीस स्कोर से। हेड टू हेड मैच की बात किया आठ मैच खेली तीन सौ दो रन स्कोर किया साठ की ओर से। ध्यान रखना आयरलैंड के खिलाफ इसका रिकॉर्ड बहुत ही अच्छा है। रिसेंट फॉर्म की बात किया did not bat बहत्तर चौदह इकतीस और जीरो। रिसेंट फॉर्म थोड़ा बहुत अच्छा है, तो इस बात का ध्यान रखना। ताहलिया मैकग्राथ आएंगे टी ट्वेंटी में इनका इक्कीस मैच में पाँच सौ उनसठ रन है, अड़सठ की ओर से तेरह विकेट निकाली है। हेड टू हेड मैच की बात की है तो दो मैच खेली आयरलैंड ओपन के खिलाफ सत्तर रन स्कोर किया सत्तर की ओर से एक विकेट मिला है। रिसेंट फॉर्म की बात की है चौदह रन जीरो विकेट, चौदह रन जीरो विकेट, दो रन जीरो विकेट दो ओवर डालकर। ध्यान रखना पिछले मैच में इसने दो ओवर कराया था, लेकिन इसके गेंदबाजी कराने के चांसेस थोड़े बहुत कम रहने वाले हैं, इस बात का ध्यान रखना। मेरे हिसाब से अगर आपको करने वाली है तो वही दो या तीन ओवर करके देने वाली है। एलिस पेरी आएंगी टी ट्वेंटी में इनका एक सौ तैंतीस मैच में चौदह सौ पचहत्तर रन है, इकतीस करोड़ से एक सौ उन्नीस रन निकाली है। हेड टू हेड मैच की बात की है छह मैच खेली एक सौ उनचास रन स्कोर किया पचहत्तर करोड़ से पांच विकेट निकाली है। राइट आर्म फास्ट भी बॉलिंग करती है, आपको शुरुआत में एक और दो ओवर करके देने वाली है लगभग। और रिसेंट फॉर्म की बात की है पंद्रह रन जीरो विकेट सत्तावन और दो विकेट जीरो विकेट एक रन एक विकेट। ध्यान रखना नंबर चार पर बल्लेबाजी भी करने वाली है एलिस पेरी। एस्ले गार्डन आएगी टी ट्वेंटी में ग्राम सड़सठ मैच में एक हजार छियासठ रन है, सत्ताईस करोड़ से तिरालीस रन निकाली है। हेड टू हेड मैच की बात की है तीन मैच के लिए पांच रन स्कोर किया एक विकेट निकाली है। राइट आर्म ऑफ ब्रेक बॉलिंग करती है बहुत ही शानदार, और ये डेथ में भी right arm off break bowling कराती है, तो इस बात का ध्यान रखना। रिसेंट फॉर्म की बात की है उन्नीस रन तीन विकेट, तीस रन जीरो विकेट, पांच नाइट और एक विकेट बाईस रन दो विकेट अच्छे फॉर्म में चल रही है, साथ में ध्यान रखना नंबर पाँच पर बल्लेबाजी भी करेगी। बहुत ही इंपॉर्टेंट पिक रहने वाली है ड्रीम इलेवन की टीम में हेड टू हेड कॉन्टेस्ट में खासकर, तो इस बात का ध्यान रखना। ग्रेस हैरिस आएंगी टी ट्वेंटी में ग्राम सत्ताईस मैच में दो सौ निन्यानवे रन है, चौबीस को सात भी निकाली, राइट आर्म ब्रेक बॉलिंग कर सकती है, लेकिन बॉलिंग कराने के चांसेस बहुत ही कम रहेंगे। हालांकि पाकिस्तान के खिलाफ जो सीरीज हुआ था ऑस्ट्रेलिया वुमेन का भी ट्राई सीरीज में उसमें बॉलिंग किया था इसने, तो ध्यान रखना। रिसेंट फॉर्म की बात की है चौसठ not out, इकहत्तर रन, एक विकेट, did not bat, एक विकेट और चार रन। अन्नाबेल सदरलैंड आएंगी टी ट्वेंटी में काम पंद्रह मैच में तैंतीस रन है, सात विकेट निकाली है। हेड टू हेड मैच की बात की है तो एक मैच खेली है आयरलैंड वुमेन के खिलाफ, कोई भी नहीं मिला है। रेसन फॉर्म की बात की है छब्बीस रन, एक विकेट, did not ball, एक विकेट, चार रन, जीरो विकेट, दो बार डालकर ध्यान रखना। अन्नाबेल सदरलैंड दो से तीन से चार ओवर तक भी कर सकती है, तो इस बात का ध्यान रखना। मेरे हिसाब से इस मैच में इंपॉर्टेंट पिक रहने वाली है Annabel Sutherland bowling point of view से, खासकर जे जोनासन आएंगी टी ट्वेंटी में काम सत्तानवे मैच में चार सौ बत्तीस रन, नवासी विकेट निकाली है, थोड़ी बहुत बल्लेबाजी कर लेती है, लेकिन चांसेस बहुत ही कम रहेंगे आपको बॉलिंग बैटिंग से पॉइंट देने के, इस बात का ध्यान रखना। हेड टू हेड मैच की बात की है छह मैच खेली है, आठ विकेट निकाली है, आयरलैंड का रिकॉर्ड अच्छा है इसका। रिसेंट फॉर्म की बात की है बारह not out, दो विकेट, एक विकेट, एक विकेट, बाईस not out, एक विकेट। अनाला किंग आएंगे टी ट्वेंटी में ग्राम अट्ठारह मैच में इक्कीस विकेट है। हेड टू हेड मैच की बात की है दो मैच खेली है, पांच विकेट निकाली है और रिसेंट फॉर्म की बात किया है तो दो विकेट, जीरो विकेट, दो विकेट, दो विकेट और did not ball. ध्यान रखना पिछले मैच में मेगन स्कट और एलाना किंग ने बॉलिंग नहीं कराया था, तो उस बात का ध्यान रखना। मेगन स्कट की बात की है टी ट्वेंटी में नब्बे मैच में एक सौ चौदह विकेट है। हेड टू हेड मैच की बात की है छह मैच खेली, आठ विकेट निकाली है। डार्सी ब्राउन की बात की है टी ट्वेंटी में पंद्रह मैच खेले तेरह विकेट निकाली हैं। हेड टू हेड मैच की बात की है दो मैच खेले तीन विकेट निकाली हैं। रिसेंट फॉर्म की बात की है दो विकेट, तीन विकेट, जीरो विकेट, एक विकेट और चार विकेट। स्टार्टिंग ओवर से हाथ डालने वाली हैं K Garth, D Brown, M Schutt, E Perry. Death cover डालेंगी D Brown, J Jonassen, A Sutherland, A Gardner. Bench के प्लेयर भी आप देख लो स्टेट्स हैदर ग्राहम है बीबीएल में इनका एक सौ तेरह मैच में बाईस चौरासी रन एक सौ बारह निकाली है। राइट आर्म फास्ट भी बॉलिंग करती है, ध्यान रखना बहुत ही अच्छी बल्लेबाजी करती है, लेकिन अगर ये खेलती भी है तो नीचे बल्लेबाजी करने वाली है, तो आपको बल्लेबाजी से पॉइंट देने वाली नहीं है, बॉलिंग से ही पॉइंट देने वाली है, जो कि एक या दो ओवर करने वाली है, तो मेरे हिसाब से इतनी इंपॉर्टेंट पिक रहने वाली नहीं है, तो इस बात का ध्यान रखना है। W B B L women's B B L का रिकॉर्ड है। टी ट्वेंटी की बात की है तो केवल अभी तक तीन मैच खेली है ऑस्ट्रेलिया के लिए, सात विकेट निकाली है। रिसेंट फॉर्म की बात की है तो दो विकेट, एक विकेट, एक सौ नौ रन, जीरो विकेट, तैंतीस रन, जीरो विकेट और आठ रन। ध्यान रखना पिछले मैच में इसने बॉलिंग नहीं करा था। इलिजा हेली है टी ट्वेंटी में इनका एक सौ छत्तीस मैच में तेईस सौ रन है, तेईस की ओर से। हेड टू हेड मैच की बात की आठ मैच खेली सत्तासी रन स्कोर किया सत्रह की ओर से। और रिसेंट फॉर्म की बात की है तो सैंतीस पच्चीस एक तीस not out और did not play पिछले मैच में। किम गर्थ आएंगे टी ट्वेंटी में इनका चौवन मैच में सात सौ बासठ रन है, तेईस की ओर से तिरालीस निकाली है। रिसेंट फॉर्म की बात की है एक wicket, zero wicket, zero wicket, दो रन, जीरो विकेट और एक विकेट। पिछले मैच में इसने दो बार कराया था, ध्यान रखना। जॉर्जिया वाहिरा आएंगे टी ट्वेंटी में इनका पैंतीस मैच में छत्तीस विकेट है, ये बॉलर है, राइट आर्म लेग ब्राइट, थोड़ी बहुत बल्लेबाजी कर लेती है, इस बात का ध्यान रखना। हेड टू हेड मैच की बात की है एक मैच खेलने कोई विकेट नहीं मिला है। और रिसेंट फॉर्म की बात की है तो दो विकेट, बत्तीस रन, चार विकेट, सड़सठ not out, एक विकेट और बत्तीस not out. ध्यान रखना है बॉलर है और पिछले मैच में इन्होंने बॉलिंग नहीं करा था, तो अगर ये बॉलर है वो बॉलिंग नहीं कराती है तो मेरे हिसाब से बिल्कुल भी इंपॉर्टेंट पिक रहने वाले नहीं है। साथ में ध्यान रखना नंबर आठ और नौ पर बल्लेबाजी करने के इसने बत्तीस not out का स्कोर किया था। सारे प्लेयर्स की बात हो गई, अब टॉप प्लेयर्स की बात करें तो पिक कर सकते हैं। मेरे हिसाब से इस मैच में इंपॉर्टेंट पिक होने वाले हैं। बेस मुनी को विकेट कीपिंग सेक्शन से पिक करना है, उसके साथ साथ आप मेग लैगिंग या फिर अगर आपको रिस्क लेकर चलना हो तो मेरे हिसाब से ग्रेस हैरिस को भी ट्राई कर सकते हैं, बहुत ही अच्छी पिक होने वाली है, क्योंकि मुझे ऐसा लगता है कि इस मैच में बॉलिंग भी करने वाली है, तो मेरे हिसाब से थोड़ी बहुत इंपॉर्टेंट पिक रहने वाली है। उसके साथ साथ बात किया है तो इधर से आप पिक कर सकते हैं, ताले मगरात इंपॉर्टेंट पिक रहने वाली है, ओवर भी करके देगी आपको दो, उसके साथ में नंबर तीन पर बल्लेबाजी करेगी। उसके साथ साथ बात की है इलिस पेरिस ले गार्डन को पिक करना ही है। उसके साथ साथ बात की है तो इधर से आप पिक कर सकते हैं मेरे हिसाब से अन्नाबेल सदरलैंड को, और इधर से जो जानासन को पिक कर सकते हैं। तो ये तो बात हो गई ऑस्ट्रेलिया वुमन की। अब बात करते हैं दूसरी टीम, इधर से डार्सी ब्राउन को भी पिक करना है, इस बात का ध्यान रखना। तो ये तो बात हो गई ऑस्ट्रेलिया वुमन की। अब बात करते हैं दूसरी टीम यानी आयरलैंड वुमन की। इनकी बात की है लास्ट के पांच टी ट्वेंटी मैचों में से दो में जीत दर्ज हुई है और तीन में हार करा रहे हैं। यहाँ से ओपन करने वाली है मोस्ट प्रॉब्ली एमी हंटर, उनके साथ ओपन करेंगी गेवी लेविस। एमी हंटर की बात की है टी ट्वेंटी में इनका नाम तेरह मैच में दो सोलह रन है, इक्कीस की ओर से। और रिसेंट फॉर्म की बात की है तो चालीस तेरह इकतालीस इक्कीस पाँच थोड़े बहुत अच्छे फॉर्म में चल रहे हैं, लेकिन मेरे हिसाब से इस मैच में इंपॉर्टेंट रहने वाले नहीं है, क्योंकि ऑस्ट्रेलिया वुमन की टीम बहुत ही तगड़ी है और मेरे हिसाब से इनका फॉर्म भी नहीं है अच्छा है और टी ट्वेंटी में इनका रिकॉर्ड भी इतना अच्छा नहीं है, इस हिसाब से इन इंपॉर्टेंट रहने वाले नहीं है। गेवी लेविस आएंगी टी ट्वेंटी में इनका नाम चौसठ मैच में चौदह सौ इकतालीस रन छब्बीस की ओर से। हेड टू हेड मैच की बात की छह मैच खेली बावन रन स्कोर के आठ की ओर से, बहुत ही खराब रिकॉर्ड है इनका ऑस्ट्रेलिया वुमन के खिलाफ टी ट्वेंटी में इस बात का ध्यान रखना। और रिसेंट फॉर्म की बात की है तो उनतालीस उनहत्तर और चार इकहत्तर और अड़तीस कुछ अच्छे फॉर्म में चल रहे हैं। ओला प्रेंडरगस्ट आएंगे टी ट्वेंटी में इनका तीस मैच में चार सौ अस्सी रन है, बाईस की ओर से सत्रह विकेट निकाली है। ध्यान रखना शुरुआत में आपको दो ओवर करके देने वाली है और डेथ में भी एक ओवर करके देने वाली है। ओला प्रेंडरगस्ट अपने पूरे पूरे चार ओवर करने वाली है, साथ में ध्यान रखना नंबर तीन पर वाली कल गई तो बहुत ही इंपॉर्टेंट पिक रहने वाली मेरे हिसाब से। हेड टू हेड मैच की बात की है दो मैच खेली है सैंतीस रन स्कोर के अट्ठारह की ओर से। हालांकि ऑस्ट्रेलिया उनके खिलाफ जब खेली थी तो बॉलिंग नहीं कराया था, इस बात का भी ध्यान रखना। रिसेंट फॉर्म की बात किया उनतालीस रन तीन विकेट, बीस रन जीरो विकेट, सैंतीस रन जीरो विकेट, सात रन जीरो विकेट। लॉरा डेनली आएंगी टी ट्वेंटी में इनका नाम सत्ता पचासी मैच में नौ सौ पैंतालीस रन है, सत्रह की ओर से पचपन मिनट निकाली है। हेड टू हेड मैच की बात किया आठ मैच खेली तिरसठ रन स्कोर किया दस की ओर से एक विकेट निकाली है। ध्यान रखना ऑस्ट्रेलिया उनके खिलाफ सिर्फ आठ मैच खेली हैं जिसमें सिर्फ एक विकेट निकाला है, इस बात का ध्यान रखना। साथ में तिरसठ रन ही स्कोर कर पाई हैं, तो इस बात का ध्यान रखना बहुत ही खराब रिकॉर्ड है, खासकर बॉलिंग पॉइंट ऑफ व्यू से। तो अगर आपको लगता है कि आपको बॉलिंग से पॉइंट देने वाली है तो ऐसा नहीं होने वाला है मेरे हिसाब से। के हिसाब से रिसेंट फॉर्म की बात की है तीन रन एक विकेट, छह रन जीरो विकेट, तीन विकेट इक्कीस रन तीन विकेट। एमर रिचर्डसन आएंगी टी ट्वेंटी में इनका नाम बासठ मैच में छह सौ दस रन है, पंद्रह की ओर से चौवन विकेट निकाली है। राइट आर्म ओवर बॉलिंग करती है, अच्छी गेंदबाजी करती है, ध्यान रखना। और हेड टू हेड मैच की बात की है तो दो मैच खेली ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ सात रन स्कोर कर पाई है, एक विकेट निकाली है। रिसेंट फॉर्म की बात की है छह रन जीरो विकेट, पचासी रन दो विकेट, सात रन जीरो विकेट, चार रन एक विकेट। लुइस लेटल आएंगे टी ट्वेंटी में इनका नाम तेरह मैच में बाईस रन है, कोई विकेट नहीं मिला। राइट आर्म मीडियम बॉलिंग कर सकती है लेकिन चांसेस बहुत ही कम रहेंगे। और रिसेंट फॉर्म की बात की है पिछले पांच में से तीन मैच में बल्लेबाजी करने का मौका नहीं मिला और तीन और ग्यारह का स्टेट से ली पाल आएंगे टी ट्वेंटी में इनका नाम तीस मैच में एक सौ चौहत्तर रन है, बारह की ओर से इक्कीस रन निकाली है। सो लेफ्ट आर्म अथवा गेंदबाजी करती है, हालांकि पिछले मैच में सिर्फ एक ही ओवर कराया था। और हेड टू हेड मैच की बात की है दो मैच खेले चौबीस रन स्कोर किया, चौबीस की ओर से कोई भी नहीं मिला है। ध्यान रखना बैटिंग ऑलराउंडर है। रिसेंट फॉर्म की बात की है इक्कीस रन जीरो विकेट, तेरह रन जीरो विकेट, पंद्रह रन जीरो विकेट, एक ओवर डालकर। मैरी वाल्ड्रोन आएंगे टी ट्वेंटी में का नाम चौरासी मैच में पाँच सौ बीस रन बारह की ओर से। हेड टू हेड मैच की बात किया आठ मैच खेल चुके हैं, छत्तीस रन स्कोर कर पाई हैं छह की ओर से ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ। और रिसेंट फॉर्म की बात किया तो चार did not bat, एक not out, did not bat और सात आयरलैंड के लिए आएंगे टी ट्वेंटी में काम सोलह मैच में साठ रन है, इक्कीस विकेट निकाली है। राइट आर्म मीडियम बॉलिंग करती है। आयरलैंड वुमन की बॉलिंग लाइन की तरफ से अच्छी गेंदबाजी करती है मेरे हिसाब से। और हेड टू हेड मैच की बात की है दो मैच खेली हैं, सत्रह रन स्कोर किया, दो विकेट निकाली है। रिसेंट फॉर्म की बात की है एक विकेट तीन रन जीरो विकेट जीरो रन एक विकेट तीस रन जीरो विकेट। ध्यान रखना इनको बॉलिंग से विकेट नहीं मिल रहे हैं तो मेरे हिसाब से इतने इंपॉर्टेंट नहीं है, इस बात का ध्यान रखना। कारा मुरा आएंगे टी ट्वेंटी में ग्राम छब्बीस मैच में सत्रह विकेट है, right arm leg break bowling करती हैं। हेड टू हेड मैच की बात की है तो दो मैच खेली हैं ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ, कोई विकेट नहीं निकाल पाई है। रिसेंट फॉर्म की बात की है तो लास्ट के मैच में एक विकेट मिला था, बाकी चार चार मैच में विकेट नहीं मिला है तो इंपॉर्टेंट विकेट रहने वाला नहीं है मेरे हिसाब से। जैन मंगोर आएंगे टी ट्वेंटी में ग्राम बारह मैच में दस विकेट है। हेड टू हेड मैच की बात की है एक मैच खेलने कोई विकेट नहीं मिला है। और रिसेंट फॉर्म की बात की है तो एक wicket zero wicket zero wicket दो विकेट जीरो विकेट दो ओवर डालकर स्टार्टिंग ओवर से डालने वाली हैं। ई रिचर्डसन ओ प्रेंडरगस जे मंगूर डेथ ओवर डालेंगी ई रिचर्डसन एक के लियल डेनली। बेंच के प्लेयर भी आप देख लो यहाँ से हैं रिबेका स्टोकेल टी ट्वेंटी में इनका नाम तीस मैच में चार सौ बारह रन अट्ठारह की ओर से। हेड टू हेड मैच की बात की है दो मैच खेले तेईस रन स्कोर किया ग्यारह की ओर से ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ। रिसेंट फॉर्म की बात की है छब्बीस not out zero now not out सत्रह not out और सत्रह not out. Sophia McMahon है टी ट्वेंटी में इनका नाम इक्कीस मैच में तैंतीस रन है ग्यारह विकेट निकाली है। हेड टू हेड मैच की बात किया है तो खेली नहीं है। और रिसेंट फॉर्म की बात की है तो बयालीस चार zero wicket did not ball did not ball. Shauna Kavanagh Gangi T twenty में इनका अट्ठावन मैच में तीन सौ पैंतालीस रन है, दस की ओर से कोई भी नहीं मिला है। ध्यान रखना बैटर है बॉलर नहीं है। और हेड टू हेड मैच की बात की है चार मैच खेले हैं सोलह रन स्कोर कर पाई है। रिसेंट फॉर्म की बात की है तो छः did not bat चार जीरो और did not bat. Rachel Denly आएंगी टी ट्वेंटी में इनका दस मैच में चालीस रन तीन विकेट निकाली है। हेड टू हेड मैच की बात की है दो मैच खेली चार रन स्कोर किया एक विकेट निकाली है, थोड़ी बहुत बल्लेबाजी कर लेती है। रिसेंट फॉर्म की बात की है बाईस not out zero wicket zero run zero wicket छह रन जीरो विकेट और did not ball. पिछले मैच में जॉर्जिया डेम्सले आएंगी टी ट्वेंटी में ग्राम नौ मैच में नौ रन है चार विकेट निकाली है, ये भी बॉलर है थोड़ी बहुत बल्लेबाजी कर लेती है। हेड टू हेड मैच की बात की है तीन मैच खेले तीन रन स्कोर किया दो विकेट निकाली है। और रिसेंट फॉर्म की बात की है पचास रन एक विकेट सात रन जीरो विकेट पांच रन एक विकेट और did not ball. तो आयरलैंड वुमन के भी सारे प्लेयर्स की बात हो गई है। अब अगर यहाँ से टॉप प्लेयर्स की बात करें तो पिक कर सकते हैं। मेरे हिसाब से इस मैच में इंपॉर्टेंट पिक होने वाले हैं। अगर आपको इधर से रिस्क लेकर चलना हो तो उधर से विकेट कीपिंग सेक्शन से बेथ मुनी को हटाकर इधर से एमी हंटर को पिक कर सकते हैं, लेकिन ये रिस्क वाला होने वाला है। उसके साथ साथ बात की है इधर से आप गेबी लेविस को ट्राई कर सकते हैं। उसके साथ साथ बात की है तो इधर से आप पिक कर सकते हैं मेरे हिसाब से ओला प्रिंगल्स इंपॉर्टेंट पिक होने वाले है, लॉरा वोल्ड्रोप और इमर रिचर्डसन भी इंपॉर्टेंट पिक होने वाले मेरे हिसाब से। अगर आपको इमर रिचर्डसन या फिर ओला प्रिंगल्स में से किसी को पिक नहीं करना हो तो इधर से आप ले पॉल को भी ट्राई कर सकते हैं। उसके साथ साथ बात की है तो इधर से आप एलन केली को भी ट्राई कर सकते हैं। तो एनालिसिस वाला पार्ट हो चुका कंप्लीट। अब बात करते हैं डेमो टीम की। डेमो टीम की बात करने से पहले बस आपसे एक रिक्वेस्ट है कि अगर आप इस चैनल पर नया हो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। साथ ही साथ अगर आपको वीडियो पसंद आता हो तो वीडियो को प्लीज एक लाइक कर दीजिएगा। ध्यान रखिएगा मैं आने वाला हर मैच कवर करने वाला हूँ तो उसके नोटिफिकेशन आपको मिल सके और वीडियो आप देख सकें। इसके लिए चैनल को सब्सक्राइब करना बहुत ही जरूरी है। बात करते हैं डेमो टीम की। तो डेमो टीम में मैंने विकेट की भी सेक्शन से रखा है बी मुनी को, बैटिंग सेक्शन से मैंने रखा है टी मैग्राथ जी हैरिस को। मैं रिस्क ले रहा हूँ यहाँ पर जी हैरिस को पिक कर रहा हूँ। आप चाहो तो यम लाइनिंग को भी पिक कर सकते हो ऑलराउंडर सेक्शन से मैंने रखा है, ध्यान देना, E Perry, A Gardner, L Denly, ऊपर अंगस्ट, ई रिचर्डसन, ए सदरलैंड को। और बॉलिंग सेक्शन से मैंने रखा है जे जोनासन और डी ब्राउन को। कैप्टन में रहने वाली है ए गार्डनर, वाइस कैप्टन रहेंगी टीम मैकग्राथ। लेकिन फाइनल टीम नहीं, फाइनल टीम आपको Telegram चैनल पर मिल जाएगी टॉस और लाइन शॉट होने के बाद। तो thank you भाई, अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना, साथ ही साथ Telegram चैनल को ऑन करना मत भूलना, क्योंकि Telegram चैनल पर आपको फाइनल टीम मिलने वाली है। Telegram चैनल का लिंक आपको इस वीडियो का डिस्क्रिप्शन मिल जाएगा और अगर आप कमेंट सेक्शन में जाएंगे तो वहाँ पर भी सबसे ऊपर टॉप पर पिन किया हुआ मिल जाएगा। Thank you.